हेई गाइज वेलकम तो इन्फोटेक प्लस और वेलकम अगें तो अन्योटीक वीडियो फ्रैंज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक बहुत ही इंपोर्टेट अपडेट के वारे में फाइनली यह काफी इंपोर्टेट है सारे ही रेडमी नोट 3 यूजर्स के अगर आप एक बीटा रोम यूजर्स कर रहे है तो आपको इस्टेवल अपडेट आएगा या नहीं आएगा आएगा तो आप उसको कैसे डाउन ग्रेड या अपडेड कर सकते हैं तो सारी चीज़े मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ बहुत इसली स्टेफ बाई स्ट सारी चीज़े आपको किलियर करूँगा अगर आप एक स्टेवल अपडेट यूजर्स कर रहे हैं जो भी है 10.2, 10.1 तो आपको अपडेट मिलेगा कैसे मिलेगा कैसे डाउनलोड करेंगे कैसे अपडेट करेंगे और अगर आप एक बीटा रोम यूजर्स कर रहे हैं तो फि में एक बरी आपको चेक करा देता हूं उसके बाद सारी डीटेल में हम सारी बात करेंगे तो फाइनली मेरा वजयन आप एक बरी चेक कर लीजिए तो फाइनली मैं MUI 10 की 8.11.22 जो बीटा डबलपर रोम है वो खुद यूज कर रहा हूं फाइनली इसका परफोर्मेंस और बैटरी वेकप मच बेटर है स्टेबल रोम से तो फाइनली हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि हम इस रोम को यूज करने के बाद स्टेबल अपडेट हमें कोई मिलेगा या नहीं मिलेगा और इस रोम पर कोई अपडेट आएगा या नहीं है तो सबसे पहले इसका कॉंसेप्ट यह है स्टेबल रोम अलग है और यह डबलपर रोम अलग है दोनों रोम फाइनली रेडमी नोट 3 के लिए है लेकिन यह रोम डिफरेंस है तो इसका वर्क अलग है फाइनली वर्क तो दोनों का एकी है लेकिन यह इसके जो अपडेट आते हैं वो अलग आते हैं और डबलपर रोम आपकी जो यूज कर रहा है उसके अपडेट अलग होते है और इस्टेबल रोम के अपडेट अलग होते है तो finally इस पर जो update आएगा वो आपको यहाँ डबलपर रूम में मिल जाएगा लेकर आपको जो stable update आएगा तो आपको डबलपर रूम में नहीं मिलेगा वो आपको stable update में ही मिलेगा तो इसके लिए बहुत सारे सस्क्राइबर मुझसे यह पूच रहेते हैं अगर हम एक बीटा रूम यूज कर रहे हैं ये वर्जन कर रहे हैं इसके अलावा कोई और वर्जन यूज कर रहे हैं तो हमें stable update मिलेगा या नहीं मिलेगा तो आपको stable update यहां पर नहीं मिलेगा क्योंकि आप एक बीटा रूम यूज कर रहे हैं लेकिन अगर आप उस इस्टेबल अपडेट को अपडेट करना चाते हैं तो उसके लिए उस अपडेट को डाउनलोड करके आप स्टॉल कर सकते हैं क्योंकि अभी Redmi Note 3 में 10.2 का जो अपडेट आया था वो सारे ही उजर्स को एकदम नहीं मिला था बहुत टाइम लगने के तो गाई इसका यही कॉंसेप्ट है उसके बाद फर मैंने उसको आपको एक वीडियो बना कर दिया था जिसमें मैंने आपको बहुत डीटेल नहीं बताया था कि आप उसको कैसे मैनूली फ्लेश कर सकते हैं वो वीडियो अगर नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में चैक करके एक वरी आप चैक करके देख लीजेगा तो फाइनली कॉंसेप्ट पूरा समझ में आ जाएगा तो फाइनली हम बात कर रहे हैं इसके बारे में कि डबलपर रूम में अपडेट आएगा और इस्टेबल अपडेट कैसे हम उसको अपडेट कर पाएंगे तो फाइन update भी मिल जा है तो इसके लिए आपको वो update download करके यहाँ पर से जैसे कि मैं flash करके आपको दिखाता हूँ सारे ही updates तो finally उसको आप इसको downgrade upgrade कर सकते हैं कोई विशू नहीं आना है तो यह बहुत simple सा concept है बहुत सारे subscribers को लेके परिशान थे कि अगर stable update आता है तो वो कैसे update करेंगे और वो इस room में भी रहना चाते हैं और stable update को भी use करना चाते हैं so guys इसका यही concept है अगर आप कोई beta room यूज कर रहे हैं तो stable को download, upgrade, downgrade जो भी करना चाते हैं तो बहुत ही simple way में कर सकते हैं लिए आपको room change करने के भी कोई जरूवत नहीं है अगर आप उसको downgrade करना चाते हैं तो कर सकते हैं कोई issue नहीं आपकी मर्जी है 10.2 में जाना चाहिए तो जा सकते हैं वहाँ पर आपको push update जो OTG का जो update मिलता है तो वो आपको वहाँ पर मिल जाएगा जो push update आता है वहाँ पर आपको जो भी यहाँ पर अगर suppose रैड मैंगा चेक करता हूँ और यहाँ पर जो push update आता है तो उसको आप बहुत easily इसको install कर सकते हैं देख सकते हैं आप चेक फोर update करेंगे और install कर लेंगे लेकिन same वही process है अगर आप बीटा रोम में रहना चाहते हैं और आप चाहते हैं अगर आपको वो update मिले तो गाइस वो बिलकुल आपको update मिल जाएगा आप उसको download करके install कर पाएंगे बहुत easily कोई issue नहीं आना है तो कोई issue नहीं आपको जब भी update आएगा बीटा अपडेट आए या stable update आए दोनों में डाउनगेट अपडेट कर सकते हैं कोई issue नहीं आना है और सबसे पहले तो मैं आपको वीडियो बना कर दे देता हूँ जिससे आपको downgrade upgrade की कोई भी issue या कोई भी दिक्कत नहीं आती है तो उसको देखकर आप कर सकते हैं क्योंकि जब भी update आएगा तो आपको वीडियो के दिरूँ मैं तुरंत quick update दे देता हूँ और आपको बता देता हूँ कि कैसे downgrade upgrade करना है link भी मिल जाता है downgrade upgrade का camera में यानि के back camera में बहुत सारे morts मिल जाएंगे बहुत सारी चीज़े देखने को मिल जाएंगो battery backup के भी बहुत सारे issue है जो fix होने की बहुत जाधा संभावना है तो guys यही quick update था वीडियो अच्छा लगा तो like कीजिए अपने friends में share कीजिए और चैनल सस्क्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें कि क्यों आपको अगर Redmi Note 3 के वीडियो देखना है तो तुरंट चैनल को सस्क्राइब करके गंटी को दबा लीजिए जिससे आपको latest वीडियो की update and notification पहुंसती रहेगी और आपसे कोई भी वीडियो ने डो Redmi Note 3 का मिस नहीं होगा तो चैनल को तुरंट सस्क्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करें मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स फॉर वाचिंग आई सी यू इन दे नेक्स वान